नमस्कार दोस्तों, अटलांटिक महासागर में डूबे हुए जहाज titanic के बारे में हर कोई जानता है। आज पूरी दुनिया ठीक उसी जगह titan पनडुब्बी में सवार पाँच लोगों के लिए दुआ मांगते नजर आ रही है। दरअसल titanic जहाज का मलबा देखने के लिए गई पनडुब्बी रविवार से लापता है। इस पनडुब्बी में पाँच लोग सवार थे, जिनका अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया है। oceangate एक्सप्लोरेशन कंपनी की इस submarine में सिर्फ छियानवे घंटे की ऑक्सीजन थी, जिससे अनुमान लगाया जा रहा है कि 22 जुलाई शाम तक ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी। इस पनडुब्बी को जहाज पोलार प्रिंस ने रविवार को समुद्र में उतारा था, लेकिन 45 मिनट बाद ही जहाज से संपर्क टूट गया, जिसके बाद इसकी जानकारी अमेरिकी तटरक्षक बलों को दिया गया। इसके बाद से अमेरिका ने पनडुब्बी की खोज के लिए बड़ा ऑपरेशन शुरू किया है, जो अब तक जारी है। खोज में अमेरिका, कनाडा की बड़ी एजेंसियों के साथ गहरे समुद्र में जाने वाली कंपनियां भी शामिल है। पनडुब्बी, सैन्य विमान, सोनार बॉय की मदद से पनडुब्बी की तलाश जारी है। इस पनडुब्बी को ढूंढने में अब अनमैन्ड व्हीकल्स का भी सहारा लिया जा रहा है। oceangate के सीईओ stockton rush स्वयं इस पनडुब्बी के पायलट थे। उनके साथ ग्रेट titanic explorer नाम से मशहूर पॉल हेनरी नेरगोलेट, ब्रिटेन के बिजनेसमैन हमीश हार्डिंग, पाकिस्तान के अरबपति शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद सवार थे। oceangate titanic का मलबा दिखाने के लिए हर एक यात्री से दो लाख पचास हजार डॉलर यानी दो करोड़ रुपए से अधिक चार्ज करते हैं। titan पनडुब्बी एक छोटी कैप्सूल के आकार की पनडुब्बी है, जिसकी अधिकतम क्षमता पाँच लोगों की है। यह पनडुब्बी 6.7 मीटर लंबी, 2.8 मीटर चौड़ी और 2.5 मीटर ऊंची है। इसमें बैठने के लिए कोई सीट नहीं है, बल्कि एक सॉफ्ट फर्श है जिस पर पांच लोग बैठ सकते हैं। उसमें बाहर देखने के लिए एक महज 21 इंच की एक खिड़की है। titanic तक पहुंचकर वापस आने में आठ घंटे का समय लगता है। titanic का मलबा 12,500 फीट की गहराई में है, जहां तक जाने के लिए दो घंटे, titanic को देखने के लिए चार घंटे और वहां से वापस आने के लिए दो घंटे लगते हैं। इस परिस्थिति में समुद्री खोज के विशेषज्ञ डेविड गैलो ने कहा कि समय के दौड़ के साथ बचाव लगभग असंभव होने वाला है। अब हमें चमत्कार की जरूरत है, लेकिन मेरे दोस्तों, चमत्कार होते रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।